Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath विद्वानों। अपनी Production Engineering की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस video में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको Pdf फॉर्मेट में अवेलेबल रहेगा। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की कंप्लीट सीरीज अवेलेबल है, इन नोट्सों का इस्तेमाल आप S S C, R R B, state, J E, GATE, B tech, E M I के एग्जामिनेशन के लिए कर पाएंगे। इससे पिछली वीडियोज़ में साथियों हमने डेविएशन किस प्रकार से दिए जाते हैं, जीरो लाइन कहाँ होती है, बेसिक साइज कहाँ होती है, किस प्रकार के शाफ्ट होल बनाए जाते हैं, किस टर्म को किस नाम से जाना जाता है, टॉलरेंस किस प्रकार से दिया जाता है, क्यों दिया जाता है, यूनिलैटरल बायलैटरल टॉलरेंस किस प्रकार से एक्सप्रेस किए जाते हैं, क्यों इनकी रिक्वायरमेंट पड़ती है, क्या आवश्यकता होती है, टाइप्स ऑफ फिट के बारे में जाना था, किस प्रकार से फिट किए जाते हैं, एडजस्ट किए जाते हैं, किसी चीज़ को जॉइंट बनाकर जोड़ा जाता है जो एक दूसरे का साथ देते रहें, तो उनमें से टाइप देख लेते हैं। क्लियरेंस फिट आता है, ट्रांजिशन फिट, इंटरफेरेंस फिट, इनके बारे में डिटेल में चर्चा की थी। क्लियरेंस फिट किस प्रकार से होता है, क्लियरेंस देकर फिट एडजस्ट किया जाता है जहाँ जिसकी रिक्वायरमेंट होगी, ऐसी चीज़ें आप बनाते हैं। इस चीज़ों को इस कॉन्सेप्ट से आप बोल सकते हैं ये कौन से प्रकार का फिट है, कहाँ इस्तेमाल किया जा रहा है, क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है, सभी की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है, अपने अपने कॉन्सेप्ट हैं जिस प्रकार से इस्तेमाल किए जाते हैं। ट्रांजिशन फिट है। उसके बाद देखा था इंटरफेरेंस फिट के बारे में जानकारी ली थी, किस प्रकार से ये फिट किए जाते हैं, कब ये आसान होता है इन्हें एडजस्ट करना, कब इनको आसान नहीं होता किसी प्रकार से एडजस्ट कर पाना, या सिंपल प्रोसेस से इन्हें एडजस्ट या फिट नहीं किया जा सकता। तो इनमें से अभी आपने जाने थे सभी फिट के बारे में, तो एग्जाम्पल देख लेते हैं कुछ जो फेमस एग्जाम्पल हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं अक्सर, उनमें से some examples of different types of fit. इन फिटों में से आप देखना चाहें रेलवे व्हील्स एंड एक्सल्स, जो आपने देखे होंगे बड़े भारी भारी हैं, सोचिए चलते चलते ट्रेन में से व्हील निकल कर भाग जाए, ऐसा बहुत रेयर चांस है, इम्पॉसिबल समझ लीजिए आप। एक्सल में से व्हील निकल कर भागेगा ही नहीं, क्योंकि हमने उसको इंटरफेरेंस फिट दे रखा है, जैसा आपको बताया था कूलिंग कर कर। पिछली वीडियोज़ आप देखें डिटेल में आपको अच्छे समझ में आएगा किस प्रकार से चीज़ों का एडजस्ट किया जाता है, किस प्रकार से फिट बनाए जाते हैं। तो ये टूट ही जाएंगे लेकिन एक दूसरे का साथ छोड़कर नहीं जाएंगे, क्योंकि इनके साथ जो रस्में अदा कराई गई हैं, वादे बनवाए गए हैं, कुछ कंडीशंस लगाई गई हैं, तो इतनी खतरनाक हैं कि जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, उस प्रकार का फॉर्मूला लेकर चलते हैं। बियरिंग्स एंड इट्स हाउसिंग, आपने बेयरिंग्स देखे होंगे, बियरिंग और उसकी हाउसिंग होती है, वो भी चलते चलते आपने देखा नहीं होगा, बियरिंग्स फेल हो जाते हैं, घिस जाते हैं, टूट जाते हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन इतना आसान नहीं होता, लंबे टाइम तक चलते रहते हैं, कुछ कंडीशन होती हैं, एक्सेप्शंस होते हैं जो हट जाते हैं, लेकिन उनमें भी यही सिस्टम है। एक बार उनको जोड़ दिया, उनके साथ भी वो वादा करा दिया इंटरफेरेंस वाला, तो बियरिंग एंड हाउसिंग भी इतना आसान काम नहीं है उनका एक दूसरे का साथ छोड़ पाना। लेथ स्पिंडल बियरिंग जो कनेक्शन होता है लेथ स्पिंडल एंड बियरिंग में, वो भी इंटरफेरेंस फिट होता है। अब बात की जाए जहाँ पर बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है कि एक दूसरे के साथ छोड़े ही नहीं, या फिर बहुत ज़्यादा हैवी लोड लग रहा है जिन पर, तो इस प्रकार के फिट इस्तेमाल किए जाते हैं। मटेरियल टूट सकता है लेकिन एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेगा, मेटल टूट सकता है लेकिन एक दूसरे से छूट नहीं सकता। बाइसिकल व्हील एंड एक्सल की बात की जाए तो उसमें इतना लोड फोर्स लगाना नहीं होता, उन्हें ठोक पीट कर एडजस्ट किया जा सकता है, तो यहाँ पर ट्रांजिशन फिट का इस्तेमाल किया जाता है बाइसिकल व्हील एंड एक्सल में। बात की जाए पिस्टन एंड सिलेंडर की, तो यहाँ पर पिस्टन एंड सिलेंडर हैं जो आपने देखे होंगे, डिटेल में पढ़े होंगे। हीट ट्रांसफ़र में कहीं भी थर्मल थर्मल स्टडी आपने की है, थर्मोडायनेमिक्स पढ़ी है तो ज़रूर आपको पता होगा, इंजीनियर हैं तो ये सब आपको पता होगा इंजन किस प्रकार से काम करता है। तो ये सोचिए ये इंटरफेरेंस फिट होता या ट्रांजिशन फिट होता तो आसान होता इनका चल पाना, क्योंकि इनका तो काम ही है ऊपर नीचे मूवमेंट करते रहना। तो इस प्रकार से इसे स्लाइडिंग फिट या क्लियरेंस फिट में एडजस्ट किया जाता है, जो आसानी से घूमते रहते हैं, ऊपर नीचे चलते रहते हैं, पावर सप्लाई होती रहती है लगातार, जब से स्टार्ट हुआ है तभी से चल ही रहा है। धीरे धीरे जगह ले ली है लाइट ने, इलेक्ट्रिसिटी ने, मोटरों से काम किए जा रहे हैं आजकल, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स भी आ रहे हैं, ट्रेन भी चल रही है, बहुत काम रिप्लेस किया जा रहा है, चीज़ें बदलती रहेंगी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ये प्रोसेस चलता रहेगा। हर प्रोसेस की, हर कॉन्सेप्ट की अपनी एक अवधि है, जिस समय में जो फेमस है चलता रहेगा, जैसी रिक्वायरमेंट है चीज़ें अपडेट होंगी और उन्नत तकनीक आएंगी, बेहतर चीज़ें आएंगी तो चीज़ों को रिप्लेस कर देती हैं। पिस्टन सिलेंडर यहाँ आप देख सकते हैं क्लियरेंस फिट है, पॉइंट पर आ जाते हैं वापस। Gear pulley and flywheel on shaft, shaft लगी हुई है, शाफ्ट पर आप कोई गियर लगाना चाहते हैं, फ्लाई व्हील लगाना चाहते हैं कोई, या फिर आप पुली एडजस्ट करना चाहते हैं, तो अब इसको आप फिट दे रहे हैं इसमें, तो कौन सी है, ट्रांजिशन फिट है, इनको ठोक पीट कर लगाया जाता है। अब इसमें हो सकता है ये स्लाइड कर जाए क्योंकि फोर्स लगेगा तो इतना मजबूत इनका बॉन्ड नहीं है, तो इसमें कुछ की दे दी जाती है, स्लॉट मारकर जगह देकर स्पेस देकर की लगा दी जाती है, जिससे की इनको आसानी से घूमने नहीं देती। आधा पोर्शन शाफ्ट में की का होगा, आधा पोर्शन ऊपर जो गियर है या पुली है उसमें होता है, तो ये एक दूसरे को स्लाइड नहीं करने देते, घूमने नहीं देते, तो साथ साथ ही घूमते रहेंगे और इतना ज़्यादा हैवी लोड नहीं लगाया जाए तो की कोई तोड़ दे। किस की भी डिज़ाइन की जाती है, सारी चीज़ें डिज़ाइन कर कर प्रैक्टिकली प्रूव कर कर इस्तेमाल की जाती हैं, अन्यथा ये सब इतना आसान भी नहीं होगा। फोर्स आप ज़्यादा लगा दें की भी टूट जाएगी, पुली गियर शाफ्ट सब कुछ टूट सकता है। तो सारी चेक कर कर इंजीनियरिंग प्रोसेसों से गुजर कर चीज़ें इस्तेमाल करने के लिए बेहतर दुनिया को लग्जरी कंफर्ट देने के लिए बाहर आती हैं। उससे पहले बहुत सारी चीज़ें टेस्ट की जाती हैं, उसके बाद ही ग्राउंड लेवल पर आप आती हैं। तो आप कहेंगे ट्रांजिशन फिट होगा या की की हेल्प से इसे एडजस्ट या जोड़ा जाता है। Fundamental Deviation, अब डेविएशन के बारे में जान लेते हैं साथियों। जैसा आपको बताया था बेस लाइन है, जीरो लाइन है, इसमें से शाफ्ट से ऊपर या नीचे कहाँ पर आपको डेविएशन देखने को मिलता है। डेविएशन देखने को मिल रहा है, एक डेविएशन यहाँ हो सकता है, दूसरा ही हो सकता है, तो यहाँ पर डेविएशन होगा या लोअर डेविएशन होगा। तो इस प्रकार से इनमें से मिनिमम जो डेविएशन होगा ये ऊपर वाला है, तो यही Fundamental Deviation होता है। तो Fundamental Deviation को किस प्रकार से एक्सप्रेस किया जा सकता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Fundamental Deviation को 28 लेटर में अल्फ़ाबेट, जिसमें 26 अल्फ़ाबेट्स हैं, उनमें से आप I L O Q W जैसे अल्फ़ाबेट कौन से ए बी सी डी इस प्रकार से जेड तक, उनमें से आप इनमें जो ये आएंगे इनको सब्सट्रैक्ट कर लीजिए और उन्हीं के साथ सेवन पेयर्स ऐड कर दीजिए। सेवन पेयर्स में क्या है, जैसे A B C D, D के ए बी सी, तो सी के बाद आ गया सी डी, फिर उसके बाद डी, इस प्रकार से आप चलते जाएंगे, डी के बाद ई आ गया, ई के बाद ई एफ आ गया है, ई एफ फिर जी आएगा, फिर उसके बाद जी एच आएगा। तो इसे ऐड आप चलते चले जाएंगे, बढ़ते चले जाएंगे तो आपको टोटल देखने को मिलेंगे ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट में से इनको सब्सट्रैक्ट कर देंगे, बचे हुए रहेंगे उनमें फिर इनको ऐड कर दिया जाएगा सेवन पेयर को। इस प्रकार से लेटर से, अल्फ़ाबेट से Fundamental Deviation को एक्सप्रेस किया जाता है। इस प्रकार से शाफ्ट के लिए किया जाता है, इसी प्रकार से हॉल के लिए किया जाता है। यहाँ पर हॉल के लिए किया जाएगा तो कैपिटल लेटर होंगे, शाफ्ट के लिए स्मॉल लेटर का इस्तेमाल किया जाता है। यही same process Fundamental Deviation for shaft इस्तेमाल किया जाता है। स्मॉल लेटर यहाँ पर काम में लेते हैं, स्मॉल लेटर्स जैसा कि अभी आपने देखे थे ए बी सी डी, तो यहाँ पर वो स्मॉल हो जाएंगे, पीछे आपने देखे थे इसमें आपको कैपिटल लेटर्स नज़र आ रहे हैं, तो ये कैपिटल लेटर इस्तेमाल किए जाएंगे यहाँ पर। अब जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर Fundamental Deviation for shaft है, ये हॉल के लिए, तो हॉल के लिए कैपिटल लेटर इस्तेमाल किए जाएंगे, ये स्मॉल लेटर शाफ्ट के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इन्हें आप देखना चाहें तो अभी जान सकते हैं साथियों, Fundamental Deviation for shaft A B C D जैसा आपको बताया था साथियों, तो इसमें से सी डी आ गया है, डी भी है। यहाँ पर आप इन्हें सीरीज़ में देख कर चलें किस प्रकार से अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर आप देखेंगे उस प्रकार से एडजस्ट कर दें। उसमें से ये ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट हैं, उनमें से कुछ हटा दिए गए हैं और कुछ ऐड कर दिए गए हैं सेवन पेयर्स, तो वही इस्तेमाल होंगे सेम। यहाँ पर सिर्फ कैपिटल और स्मॉल का अंतर होगा। स्मॉल किसके लिए? स्मॉल लेटर शाफ्ट के लिए और कैपिटल लेटर यहाँ पर हॉल के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। अब इन्हें एक्सप्रेस किया किस प्रकार से किया जाता है, जैसा आप यहाँ डायग्राम से देख सकते हैं। बेस लाइन है अपनी, ये जीरो लाइन है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे आप A B C D E F G H, H तक आएंगे, I J K L M N O P Q R S T, इस प्रकार जेड तक आप बोलते जाएंगे। जो चीज़ है नहीं उसमें सब्सट्रैक्ट कर देना, उसको आपको ध्यान रखना होता है। और जेड सी तक चलती हैं, Z, Z A, Z B, Z C तक। और हॉल की बात की जाए, ये शाफ्ट की थी साथियों, नीचे से स्टार्ट होगा क्योंकि शाफ्ट का नेचर है छोटा होना, हॉल के अंदर समाना, तो धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा, वो एक अलग बात है। कभी कभी शाफ्ट आपका बड़ा ही हो जाता है। अब हॉल की बात की जाए साथियों, हॉल आएगा ऊपर से घूमते हुए ए बी सी डी इस प्रकार से, तो यहाँ पर कैपिटल एच मिलेगा, तो इस लाइन पर दोनों के एच मिलते हैं, तो आपको Fundamental Deviation देखने को मिलेंगे। सिस्टम होगा, हॉल बेसिस हो सकता है, शाफ्ट बेसिस हो सकता है, तो इसमें कैपिटल स्मॉल लेटर का पता होना चाहिए। तो इस प्रकार से घूमते आएंगे जेड सी तक। स्मॉल यहाँ पर स्मॉल देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको कैपिटल जेड सी देखने को मिलेगा। तो दोनों का अलग-अलग रोल है। इसमें से किसी एक टर्म आपको दी जाएगी, एक रेंज दी जाएगी, एक सिस्टम दिया जाएगा, जिससे आपको समझना होगा कौन सा सिस्टम है और इससे ही आप एडजस्ट कर कर चला सकते हैं क्या रेंज रहेगी आपकी। एग्जाम्पल से आपको पता चलेगा। तो यहाँ पर small H shaft basis system express कर रहा है, capital H hole basis system express कर रहा है। ये सारी कहानी आपने डिटेल में जानी और जानते रहेंगे साथियों, क्योंकि हम आपके साथ हैं। आप चाहें जब कांटेक्ट कर कर कोई भी क्वेरी अपनी पूछ सकते हैं। उम्मीद करते हैं विद्वानों video में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट लिंक आपको video डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। video को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।